तो समझो कि पैसर फीसिदी जो लोग है उनको पूरा नौकरी मिले जो समाज के आते हैं लेकिन इतने में हमारा चाचा धी पलड गए हम लोग नौकरी दे रहे थे हमान दे बढ़ा रहे थे जाती है अधारित गन्ना करा रहे थे आरक्षण बढ़ा रहे थे सारा काम करें थे लेकिन उपलड ये वो पलटे पलटे क्या किये नहीं किये लेकिन उन्हीं का मंतरी सब मेरे साथ बैट करके प्रेस कांट्रेंस किया अम मुख्य मंतरी नितीश कुमार बार बार बोलते थे जब जाती अधारित गन्ना हम लोग कराए तो भागपा वाला सब कोट चला गया कोट चे रुकवाना चाहता था हम लोग सुप्रीम कोट जाकर के जीत क्या है फिर यही बात हुआ कि भाई यारक्षण यो बढ़ाए यारक्षण देखो फिर भागपा वाला खतब करवाएं हम तो उसी डाइम समझ गये थे इसलिए अनुस सूची नौ में डलवाना चाह रहे थे कि अनुसीची नौ में राजाएगा तो आपका आरक्षण बचावा रहेगा उसको कोई खत्रा नहीं रहेगा जरीब को उसका अधिकार मिलता रहेगा अपील करते रहे गए मोधी जी स आइए खतम कर लूए और अभी जवी चाचा जी परण गया भाज पाया तो फिर पी वेला कोड जाकर के इसको रुकुआ दिया है बताओ इसमें किसका नुक्सान है तेजश्वी का क्या नुक्सान है यह तेजश्वी का नुक्सान नहीं है यह उन पीरिशोषिच समाज जो कमजोर वर्ड जो समाज के अंतिम पैदान पे खड़ा जो समाज है पिछला समाज अति पिछला समाज दलित समाज अधिवासी समाज जो गरीब है जो ठेला धोने वाले हैं जो लोग रिक्षा चलाने वाले लोग हैं जो भीक मांगने वाले लोग हैं जो जिनके पास भूमी न कर रहे हैं हम तो यहीं चाहते हैं कि बिहार के लोग सब लोग इस लड़ाई में एक जुट होईए जब तक आप लोग एक जुट नहीं होएगा यह भाजपाक की पार्टी अमीरों की पार्टी है इनको गड़ी बोशन लेना देना नहीं है यह अरक्षन विरोधी है और भाज पार और अरेसेज का एक मात्र अजेंडा है के सन्विधान को खतम करों अननाग पुरिय कनून को लागू करों सन्विधान हो जाएगा तो आरक्षन खतम हो जाएगा अज बड़ा दुख होता है कई बार जो है अपने आपको जो लोग समाजवादी बोलते हैं आज उनका चेहरा जो है उजागर होगा बड़ा दुख है पीड़ा होती है हम तो सम्मान देते हैं चाचा बोलते हैं लेकिन वो और उनकी पार्टी आज भी मूर में दही जमा के बैठे है एक बार भी इनके लिए आवाज नहीं उठा रहे है आज उनके बदालों अगर भारत में सरकार चल रही है उनके पार्टी के लोग मंत्री है बारों सरकार में अगर भास्पा ने मना कर दिया आज जाती जनगना कराने से नौवी अलिशी में अभी axe कारक्षा को डालने से तो जितना बड़ा दोसी भास्पा है उतना बढ़ा दोसी निटिश्कुमार जी ल सिट दावल इंजिन की सरकार चुपी सादर यहां बता लेटरल एंट्री करा दिया गया जो गड़ीब है पिछले समाज के अती पिछले समाज के दली समाज के उनको तो भीकारिये बनाना चाहते लेकिन कोई लोग अगर महनत करके पढ़ ले आई पियस का तयारी करा ले आई इस का तयारी करा ले तो उसको भी यह लोग मेगुशने देला चाहते हैं अभी 45 गुपत लिकाल दी आईस आई पियस का बीना आरेच्छन को लागू किये हूए बिना पडिक्षा को लिये हूए उसको कहते हैं लेटरल लेटरल करके लेटरल एंट्री के बहाने कोई पडिक्षा नहीं होगा यह आईएसाइप बढ़ी है तो यूपीएसी क्या करेगा उसका पडिक्षा है नियम है पूर सिविल सर्विसेस के लिए तैयारी होती है जो दिन रात बहनात करके आईएसाइप बढ़ना चाहता है उनक क्रिशी विभाग में एकल्पद के बहाने आरक्षण को खतम कर दिया है भाजपा के लोगों ने अदुख की बात है कि क्रिशी मंतरी अपने आपको भी सिख करते हैं भारत सरकार के मोदी जी पिछड़ा को हते हैं अब फिर बोलते हैं अभी इंटर्विव में चुनाओं मे जो देनाराइब चौधरी जीन बोला कि हम तो इंसान हैं नहीं है हम तो भागवान के रूप है यह बात बोलने वाला वेक्ति तो आप लोग सब लोगों को यह हम लोग कहने आए हैं एक जुठ होई है और लड़ाई लड़िये अपने अधिकार को जानिये कहावत है ना जो सोवत है तो खोवत है सोए रहोंगे तो खोते रहोंगे कुछ होना जाना नहीं है जो आज थोड़ा बहुत कई लोगों के कुर्बानियों के बाद संघर्चों के बाद हमारे समाजवाजी लेताओं के संघर्चों के बाद लालु जी के संघर्चों के बाद जो कुछ भी सम में आवाज मिला है लालू जी ने दिया है वो भी लुक्षीन लेगा इसलिए आप लोग सब लोगे एक होई हम लोग किसी का बुरा नहीं चाहते हम सब को साथ ले करके चलना चाहते हैं कोई जात के कोई धर्म के हो लेकिन अगर किसी समाज के साथ अगर कोई अन्याय कर रहा ह तो हम लोगों का खड़ा होना भी उनकी रच्छा करना भी उनकी लिलाई लबने का भी फर्थ हम लोगों के उपड़ आता है उस दाइत को ने बाने के लिए तेजस्वी पीछे हटे वाला नहीं उनकी लडाई में सबसे आगे मिलने का पिलेगा तो इसलिए आप सब लोग है अपने विचार को जो हम लोगों ने चर्चा की है उसको जंड जंड तक आप लोग पहुंचाने का काम के लिक बहुत तरह और साजिस्ञेंबा चुना होगा क्या होगा ये है वो है इन भर आम लोंग तो गाली यह खाते है अग अग जितना गाली दतर्हा सूट होते हैं तो जितना जिसको गाली देना हूं हमको दो हम गाली खाने के लिए तयार हैं लेकिन इस लड़ाई को छोड़े के लिए तयार हैं तो हम लोग तो लड़ेंगे जब तक आप अधिकार नहीं मिल जाता तेज़स्वी की एक और लड़ाई है हम चाहते कोई ऐसा गौजवान ना रहे बेरोजगार जिसके हाथ झो है खाली रही मेरी एक्षा है कि हर एक बेरोजगार को हर एक नाजवान के हाथ में हम लोग काम देने का काम करें ताकि उसका घर चलता रहे उसका झीवन भमिश सुद यह बेरोजगारी की लड़ाई जो है यह भी साथ-साथ हम लोग जो है लड़ाई लड़े का काम करें लेकिन आज देख लिजे सक्ता में जो लोग है क्या काम कर रहे हैं तेजश्वी के जाने के बाद बता दो एक नौकरी दिया होतो हुँ कितना दिन हो गया इस सरकार के अब भाजपा के एक हो जाना दूदू अटिप्टी सींग और एक हो काम बटा दो तेजश्वी तो गिला देगा हम जो रहे काम गिनाए हैं लेकिन भाजपा के अप्व मुख्मंत्री दो यह नों है दोनों का एक एक कोई काम गिना दे जो एक का किया हो बदाओ एक कोई काम किया हो भाजपा काओ कोफ़ने एक काम है कि दीन रात लालू जी को और हमको गाली देना जाते जाते मेरे तो इसलोग पेपरें लिग करा दिया और क्या हुआ रहे भाई पूले पूलिया गिर रहा है कि ऐगी दिन रात अध्य लूट हो रहा है जनप्रति रिध्यो की अध्य हो रही है गौली बड़ा जारा अध्य देप्चाईकों पर हमला हो रहा है कोई सुने वाला है कोई देखे वाला है है भास इनको चुनाओ जीतना है चुनाओ कहले जीतना करे के बहालाई की लिए नहीं को उसका फ़िए छाने की. इसे लिए चुनाओं हम लोग तो इतना साल भी पक्ष में रहें और तेजस्वी राज़ीती में तब आये जरू हम भी पक्ष में थे हम पर केश मुकदमा किया किया सब कर लेने दो जो सच साच को आज किस बात की सच की जीत होती है सट की जीत होती है और आप भी भी देखिए कब से सट्रा से मुकदमा कर रहा मेरे उपर क्या हो गया और मजबूत हुए कि नहीं हुआ हर जगा जूट तिकता नहीं है इसलिए आप सब लोगों से यह कहना है कि यह लोग जो लोग सत्ता में है जो आज गाली दे रहे हैं कि आज हम लोग धर्णा प्रदर्शन कर रहे हैं तो उनके जो लोग है उसमें मंत्री थे अभी कारेकारी राष्ट्य धेख्र बने हैं उस शायद बोले हैं कि लोग